Nta Ugc Net यानी Nimi G Net app, complete study notes, live mock test for paper first and second, old year question paper 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक for paper first and second. Download it on Google Play Store, link given in video description box.
Subscribe कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को और दबाइए बेल आइकन ताकि आप पास के हमारी आने वाली वीडियो बढ़े आसानी से।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर।
हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम रोहतास निमी है और आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Nimi G net पर। दोस्तों आज हम Mathematical Reasoning में तीन से चार तरह के क्वेश्चन करने वाले हैं। देखिए दोस्तों, वैसे तो Mathematical Reasoning बहुत ज़्यादा बड़ी है, उसके अंदर काफ़ी तरह के क्वेश्चन आ सकते हैं, लेकिन हम उन चीज़ों पे फोकस कर रहे हैं जो ugc net के अंदर बार-बार पूछी जाती है, जो कॉन्सेप्ट बार-बार आता है ugc net के अंदर। तो आज हम आपके सामने तीन से चार तरह के क्वेश्चन लेके आए हैं, इनमें से करीब दस से पंद्रह बार क्वेश्चन आए हैं दोस्तों। तो ये जो टॉपिक है हमारे लिए करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ ये होती है दोस्तों कि हमें ये पता होना चाहिए कि हमें क्या पढ़ना और क्या नहीं पढ़ना, तभी हमारा एग्ज़ाम क्लियर हो सकता है। तो हम यहाँ पे आपके लिए चुनिंदा ऐसे क्वेश्चन लेके आए हैं जो बार-बार रिपीट होते हैं क्वेश्चन पेपर में। तो इस वीडियो को आप पूरा देखना और ध्यान से देखना।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी टेन यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी टेन यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी टेन यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।
अब ये देखिए दोस्तों, ये हमारा दिसंबर 2014 के अंदर क्वेश्चन आया था अनुपात का, यानी कि रेशो का, और ये क्वेश्चन हमारा तीन से चार बार आ चुका है। और अभी जो हमारा रिसेंटली पेपर हुआ था जून 2019 का क्वेश्चन पेपर हुआ था, उसमें भी ये क्वेश्चन आया था। अब देखिए इस क्वेश्चन को हम किस तरह से करेंगे वो हम बिल्कुल आसानी से देखेंगे। देखिए सबसे पहले इसने दिया है कि दो संख्याएं जिनका अनुपात कितना है थ्री अनुपात फाइव, यानी कि रेशो कितना दिया है थ्री रेशो फाइव दिया है। अगर उन, अगर इसमें से नौ को उन संख्या में से घटा दिया जाए, यानी कि ये जो ऊपर रेशो दिया है इसमें से नौ माइनस कर दिया जाए, तो हमारा जो रेशो है वो कितना हो जाएगा, बारह रेशो तेईस हो जाएगा। हमें यहाँ पे क्या है कि संख्याएं निकालनी है, दी हुई नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो इसके लिए हम x मान लेते हैं। तो यहाँ पे मान लिया थ्री एक्स जो संख्या है और दूसरी हमने मान ली फाइव एक्स। अब इसमें क्या करेंगे, अगर उनमें से नौ को घटा दिया जाए तो इनमें हम माइनस नाइन कर लेते हैं और यहाँ भी हमने माइनस नाइन कर लिया। अब देखिए अब जो रेशो है वो हमारा क्या हो जाएगा दोस्तों, इक्वल टू बारह बटे तेईस इसका रेशो हो जाएगा। अब देखिए इसको कैसे सोल्व करेंगे। अब इनमें हम क्रॉस मल्टीप्लिकेशन करेंगे, यानी कि एक दूसरे के साथ गुना करेंगे। तेईस है, तेईस की इसके साथ मल्टीप्लाई करेंगे और बारह है, बारह की इसके साथ मल्टीप्लिकेशन करेंगे। अब देखिए यहाँ पे मैं इक्वेशन लिख लेता हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तेईस इंटू में थ्री एक्स माइनस में नाइन लिख लिया, इक्वल टू में क्या होगा, बारह इंटू में फाइव एक्स माइनस में नाइन, ये मैंने लिख लिया। अब देखिए अब दोनों को हम मल्टीप्लाई करते हैं, तेईस को जब हम तीन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा हमारे पास सिक्सटी नाइन, ये आ जाएगा सिक्सटी नाइन एक्स आ जाएगा। माइनस में जब हम तेईस को नाइन से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये आ जाएगा दोस्तों हमारे पास दो सौ सात आ जाएगा इक्वल टू में। अब ये देखिए बारह पंजे साठ, ये ये हो जाएगा साठ एक्स और बारह निम्मे एक सौ आठ, यानी कि ये आ जाएगा हमारे पास एक सौ आठ आ जाएगा। अब देखिए अब इसे हम कैसे करेंगे, ये जो साठ एक्स है दोस्तों ये यहाँ पे आएगा, यहाँ पे ये प्लस है, यहाँ के क्या आ जाएगा माइनस हो जाएगा। सिक्सटी नाइन में से जब साठ एक्स माइनस होंगे तो क्या रह जाएगा हमारे पास, नाइन एक्स यहाँ पे रह जाएगा। और इक्वल टू में ये देखिए यहाँ पे दो सौ सात जो ये है यहाँ पे ये माइनस का है और यहाँ आके क्या हो जाएगा दोस्तों हमारे पास प्लस का हो जाएगा। अब देखिए प्लस के दो सौ सात है हमारे पास और माइनस के एक सौ आठ, तो यानी कि दो सौ सात में से एक सौ आठ जब हम माइनस करेंगे तो कितना रह जाएगा हमारे पास, नाइन्टी नाइन यहाँ पे इस साइड में रह जाएगा। अब देखिए यहाँ पे नाइन एक्स है और यहाँ पे नाइन्टी नाइन है, तो यहाँ से x की जो वैल्यू है दोस्तों वो, वो क्या आ जाएगी हमारे पास, ग्यारह वैल्यू आ जाएगी। यानी कि नाइन्टी नाइन बटे में नाइन करेंगे, यहाँ पे मैं करके दिखा देता हूँ, नाइन्टी नाइन बटे में नाइन करेंगे तो क्या आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। अब देखिए अब ग्यारह ग्यारह क्या है हमारी इलेवन एक्स की वैल्यू आई है, और जब ये x की वैल्यू थ्री एक्स और फाइव एक्स के अंदर रखेंगे तो क्या होगा, थ्री एक्स के अंदर x की वैल्यू रखेंगे तो ग्यारह तीन तैंतीस हो जाएगा, एक जो हमारी जो रकम है वो हो जाएगी तैंतीस, और दूसरी क्या होगी फाइव एक्स की जगह वो इलेवन रखेंगे तो ग्यारह पंजे पचपन, यानी कि दूसरी क्या हो जाएगी फिफ्टी फाइव। तो हमारी दोनों की दोनों संख्या क्या होगी, एक होगी थर्टी थ्री और दूसरी होगी फिफ्टी फाइव। तो हमारा जो आंसर होगा वो सी आंसर यहाँ से आ जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से ये क्वेश्चन कर सकते हैं। और दोस्तों अगर आपको ये समझ में ना आए तो आप हमें व्हाट्सएप पे मैसेज कर सकते हैं, हम आपको सॉल्यूशन दे देंगे, अच्छे से समझा देंगे। और चलिए अब हम अगला क्वेश्चन करके देखते हैं दोस्तों, उसमें आपको बिल्कुल आसानी से और भी समझ में आ जाएगा अगर कोई कन्फ्यूज़न रहा हुआ है तो। अब देखिए दोस्तों ये हमारा जुलाई 2018 के अंदर क्वेश्चन आया था। इसके अंदर कहा है कि दो संख्याओं का अनुपात दो अनुपात पाँच है, यदि दोनों संख्याओं में सोलह जोड़ दिया जाए तो उनका अनुपात क्या हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। सेम टू सेम ये वही क्वेश्चन है दोस्तों, उसी तरीके से हमें करना है। अब देखिए जो संख्या है वो हम x लेके चलते हैं। तो अब देखिए इसमें टू एक्स मान लिया और दूसरी हमने मान ली फाइव एक्स मान ली। अब देखिए यदि दोनों संख्याओं में सोलह जोड़ दिया जाए, अब देखिए इनमें हम सोलह सोलह ऐड कर लेते हैं, इसमें सोलह ऐड कर लिया और इसमें सोलह ऐड कर लिया प्लस में यहाँ पे। अब देखिए तो उनका अनुपात कितना हो जाता है, एक अनुपात दो हो जाता है। तो इसको हम क्या करेंगे, यहाँ पे ये डिवाइड कर दिए तो इक्वल टू में किसके हो जाएंगे, एक बटे दो हो जाएगा। अब दोबारा इसमें वही करेंगे क्रॉस मल्टीप्लिकेशन, इसकी इसके साथ मल्टीप्लाई किया और इसको इसके साथ मल्टीप्लाई किया। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, जब दो को यहाँ पे मैं लिख लेता हूँ, दो को हम जब दो एक्स प्लस में सोलह यहाँ पे ये आ गया हमारे पास, और इक्वल टू में ये एक है, ये आ गया फाइव एक्स प्लस में सोलह यहाँ पे। अब देखिए दो दूनी चार एक्स, सोलह दूनी बत्तीस बराबर में ये तो एक से मल्टीप्लाई करेंगे तो इतना ही रहेगा फाइव एक्स प्लस में सोलह। अब देखिए अब इसमें क्या करेंगे, ये जो फोर एक्स है इसको यहाँ पे लेके आएंगे तो यहाँ क्या रह जाएगा दोस्तों, यहाँ हमारे पास केवल x रह जाएगा, यानी कि पाँच एक्स में से जब चार एक्स जाएगा तो एक एक्स रह जाएगा। और ये जो सोलह है दोस्तों, सोलह को इस साइड में लेके आएंगे तो ये यहाँ पे क्या रह जाएगा हमारे पास, सोलह रह जाएगा, यानी कि x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास यहाँ पे सोलह वैल्यू आ जाएगी। अब देखिए x यहाँ पे हमारे पास क्या आ गया, सोलह आ गया। और अब देखिए अब जो रियल जो हमारी संख्या है वो निकालते हैं, सोलह को जब हम टू एक्स और फाइव एक्स के अंदर रखेंगे तो क्या होगा, यहाँ पे रखेंगे तो सोलह दूनी बत्तीस, एक जो संख्या है वो हमारी बत्तीस आ जाएगी, और दूसरी क्या होगी, सोलह गुना में पाँच करेंगे तो सोलह पंजे अस्सी, दूसरी क्या आ जाएगी हमारे पास अस्सी। तो दोनों की दोनों जो संख्या वो क्या हो जाएगी, एक तो बत्तीस हो जाएगी और दूसरी हो जाएगी अस्सी। ये हमारा ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ से भी मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा ये क्वेश्चन। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों, ये हमारा जून 2019 के अंदर आया था। अब ये देखिए ये थोड़ा सा उनसे अलग है लेकिन बिल्कुल आसान है। इसमें कहा है कि यदि एक सौ बावन को तीन चार पाँच और सात के अनुपात में चार भागों में विभाजित किया जाता है तो सबसे छोटी संख्या क्या होगी, सबसे छोटा भाग क्या होगा। यहाँ पे आप इंग्लिश में भी पढ़ सकते हैं, बिल्कुल आसानी से समझ में आ जाएगा। यानी कि एक संख्या है हमारे पास एक सौ बावन टोटल, और जो अदर जो संख्या है जो चार संख्या से मिलके ये एक सौ बावन बना है तो उनका जो अनुपात है तीन चार पाँच सात इन्होंने अनुपात दिया हुआ है। तो ये कह रहा है कि सबसे छोटा जो पार्ट है यानी कि सबसे छोटा थ्री है, यहाँ पे थ्री की रियल वैल्यू क्या होगी वो हमें पता करना है। तो इसके लिए बिल्कुल सिंपल है दोस्तों, तीन चार पाँच और सात इन इन सभी को आप काउंट कर लीजिए। ये कितना होगा, ये हमारा होगा दोस्तों उन्नीस हो जाएगा। तीन चार पाँच और सात ये होता है उन्नीस होता है। ये मान लिया हमने उन्नीस एक्स हमने मान लिया। अब देखिए x की वैल्यू क्या आएगी, x इक्वल टू एक सौ बावन बटे में उन्नीस। अब देखिए अब देखिए दोस्तों एक सौ बावन को जब हम उन्नीस से कट करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा दोस्तों, अभी देख लेते हैं, मैं डिवाइड कर लेता हूँ। यहाँ पे आएगा आठ आएगा दोस्तों। x की वैल्यू क्या आ जाएगी हमारे पास, आठ आ जाएगी। और जब हम आठ को थ्री एक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या आ जाएगा हमारे पास, आठ तिया चौबीस, यानी कि चौबीस इसका आंसर बिल्कुल आसानी से आ जाएगा। तो इस तरह से दोस्तों आप बिल्कुल आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं और फिर भी आपको कोई प्रॉब्लम है इसके अंदर तो आप हमसे पूछ सकते हैं। तो अब हम अगले तरह का क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये देखिए, ये थोड़ा अलग टाइप है, ये अनुपात का टाइप नहीं है, ये अलग टाइप आ गया इसके अंदर। इसके अंदर क्या है कि ये थोड़ा बेसिक क्वेश्चन है दोस्तों। इस तरह इस तरह के क्वेश्चन में कोई ज़्यादा हमें फॉर्मूले वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती। इसमें हम ये क्वेश्चन पढ़ के देखते हैं। एक से पैंतालीस तक की उन विषम संख्याओं को जो तीन से विभाजित हो एक आरोही क्रम में रखा गया है। अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे इंग्लिश में पढ़ने की कोशिश करते हैं। इसने कहा है कि the odd number from one to forty five. Odd number कौन से होते हैं दोस्तों, जो थ्री से डिवाइड होते हैं। और इसमें कहा है कि which are exactly divide by three, यानी कि जो नंबर तीन से डिवाइड होते हैं उनको हमें काउंट करना है और एक से लेके पैंतालीस तक हमें काउंट करना है। और आ, आगे देखिए इसने क्या कहा है, the number at sixth position, जो छठे नंबर पोजीशन पे जो आए वो हमें बताना है कि इनमें से कौन सा आएगा। अब देखिए इसके अंदर ओड नंबर कौन से होते हैं, यानी कि तीन की काउंटिंग हम कह सकते हैं तीन, छः, नौ, बारह, पंद्रह और अट्ठारह। अब देखिए ये सभी के सभी तीन से डिवाइड हो रहे, आप यहाँ पे देख सकते हैं। अब देखिए ये कह रहा है कि छठे नंबर पे कौन सी संख्या आएगी, छठे नंबर पे एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, छठे पे क्या आ रहा है, अठारह आ रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर ए इसका आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों इस तरह से आप बिल्कुल आसानी से कर सकते हैं। ये बेसिक क्वेश्चन होते हैं, बस थोड़ा सा ध्यान लगाने की ज़रूरत होती है। इनमें कोई फॉर्मूला यूज़ नहीं करना और ना ही कोई ज़्यादा दिक्कत वाली बात। अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। ये हमारा दिसंबर 2013 के अंदर आया है। ये भी देखिए, ये भी बिल्कुल आसान है। इसने कहा है कि निम्नलिखित सीरीज़, ये इन्होंने एक सीरीज़ दी है इतनी बड़ी, इसमें क्या करना है कि कितने युग्मों के बीच में दो का अंतर है। अब हमें ये ऐसी डिजिट देखनी इनके बीच में कि जिनके अंदर डिफरेंस दो दो का हो। अब देखिए, ये देखिए छः और चार, इन दोनों के बीच में दो का अंतर है। फिर आगे हम देखते हैं कि पाँच और तीन के बीच में अंतर है। अब देखिए आठ और छः, इन दोनों के बीच में भी दो का अंतर है। तो इस तरह से हमें डिजिट देखने की ऐसे कितने डिजिट बनती है हमारे, कितने युग्म बनते हैं जिनके अंदर दो दो का अंतर है। तो दोस्तों आप ये बिल्कुल आसानी से देखना, कोई इसमें दिक्कत नहीं है, करके देखना, आपको आसानी से ये आंसर आ जाएगा।
अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। अगला है हमारा दोबारा फिर दिसंबर 2013 के अंदर ही आया था। जीरो से लेकर 99 तक की सभी संख्याएं लिखता है। कोई व्यक्ति है जो जीरो से लेकर निन्यानवे तक संख्याएं लिखता है। उसके बाद क्या करता है, इसमें अंक तीन कितनी बार आया। अब ये कह रहा है कि तीन जो है वो कितनी बार आता है वो हमें पता करना है। अब देखिए तीन कैसे कैसे आ सकता है, जैसे तीन आ गया, तेरह आ गया, तेईस आ गया, और फिर क्या आएगा, जैसे तीस आ गया, इकतीस आ गया, बत्तीस आ गया। इस तरीके से ये कह रहा है कि तीन जो है वो कितनी बार काउंट हुआ है ये हमें बताना है। तो दोस्तों ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, ये आप करके देखना, सोच के देखना, आ जाएगा। इसके अंदर ऐसा कोई नहीं है कि हम इसमें कोई फॉर्मूला लगाए या इसकी कोई ट्रिक है, तो ये बिल्कुल आसान है, आप थोड़ा समझने की कोशिश करना। और अगर फिर भी आपको नहीं आए तो मैं कह रहा हूँ कि आप हमें व्हाट्सअप कीजिए इस नंबर पर, हम आपको इसका पूरा सोल्यूशन दे देंगे। अब ये देखिए दोस्तों, ये जो क्वेश्चन है हमारा पहले वाले क्वेश्चन से बिल्कुल डिफरेंट है। पहले वाले क्या थे, हमारे रेशो के क्वेश्चन थे और सिंपल क्वेश्चन थे, लेकिन इस तरह के क्वेश्चन क्या है कि ये थोड़े हमें पजल कर देते हैं। सबसे पहले इस क्वेश्चन को देखते हैं हम, इसमें क्या कहा गया है। यादव, अर्जुन, राजेश तथा कमल क्रिकेट खेलते हैं, राजेश तथा कमल टेनिस खेलते लेकिन फुटबॉल नहीं खेलते, यादव बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता। अब देखिए कितना कंफ्यूजिंग क्वेश्चन है दोस्तों, तो इसमें काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं हम और हमें पता नहीं चलता कि इसका सही से आंसर क्या है। लेकिन अगर हम इसे सही सिस्टमेटिक ढंग से करें तो ये बिल्कुल आसान क्वेश्चन है। अब देखिए ये क्वेश्चन कैसे होगा, इसके लिए हम शुरू से ही एक टेबल बना के चलते हैं ताकि हमें आसानी से सब कुछ समझ में आ जाए। अब देखिए इसमें हम क्या करेंगे, देखिए सबसे पहले यहाँ से पढ़ते हैं, यादव, अर्जुन, राजेश तथा कमल क्रिकेट खेलते हैं, तो इनकी हम टेबल बना लेते हैं। यादव को हम लिख लेते हैं वाई लिख लिया हमने, उसके बाद में अर्जुन, ये हमने लाइन लगा ली, फिर लिख लिया हमने ए, ए की फिर ये लाइन लगा ली हमने, उसके बाद में राजेश, राजेश का आर लिख लिया, फिर ये लगा ली हमने लाइन, उसके बाद में कमल, कमल का हमने लिख लिया के, फिर हमने ये लाइन लगा ली। ये क्या है कि चारों के चारों क्या है, क्रिकेट खेलते हैं, तो क्रिकेट के लिए ऊपर से हम इस तरीके से टेबल बना लेंगे, ये ये हमने बना ली, और यहाँ पे ऊपर हमने हम लिख लेंगे यहाँ पे क्रिकेट, यानी कि सी हम यहाँ पे लिख लेंगे। ये चारों के चारों क्रिकेट खेलते हैं तो यहाँ पे टिक मार्क कर देते हैं कि ये सभी के सभी खेलते हैं क्रिकेट। उसके बाद में देखिए राजेश तथा कमल टेनिस खेलते हैं। अब देखिए राजेश और कमल क्या है, वो टेनिस खेलते हैं, तो टेनिस का हम यहाँ पे कॉलम बना लेते, ये बना लिया। राजेश और कमल टेनिस खेलते तो इनके आगे टिक कर देते हैं। उसके बाद क्या है, लेकिन फुटबॉल नहीं खेलते। अब फुटबॉल का यहाँ पे ये बना लेते हैं, फुटबॉल का हम लिख लेते हैं एफ, फुटबॉल ये दोनों के दोनों नहीं खेलते। उसके बाद क्या है, यादव बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता है।
अब देखिए दो चीज़ और रही आ गई, यहाँ पे एक बैडमिंटन आ गया, एक गोल्फ आ गया, तो इनका भी हम यहाँ पे बना लेते हैं। यहाँ पे हमने बी बना लिया बैडमिंटन का और जी बना लिया हमने गोल्फ का। अब देखिए इसमें क्या कह रहा है कि यादव जो है बैडमिंटन नहीं खेलता। यादव ये रहा हमारा बैडमिंटन, ये रहा, इस पे हम कट कर देते हैं। बैडमिंटन नहीं खेलता परंतु गोल्फ खेलता है, गोल्फ के आगे हम टिक कर देते हैं। अब देखिए आगे क्या है, अर्जुन टेनिस नहीं खेलता। अब देखिए अर्जुन कहाँ है, अर्जुन हमारा ये, अर्जुन जो है टेनिस नहीं खेलता, तो यहाँ पे हमने जो क्रॉस कर दिया। उसके बाद में कि ये फुल स्टॉप है दोस्तों, गलती से हो गया। कमल कभी कभी बैडमिंटन खेलता है। कमल क्या है, वो बैडमिंटन खेलता है। कमल कहाँ पे हमारा, ये रहा कमल। कमल क्या है, बैडमिंटन खेलता है। ये यहाँ में, यहाँ पे हमने इस पे राइट क्लिक कर दिया। अब देखिए कौन केवल क्रिकेट खेलता। अब हमें बताना कि ऐसा कौन सा बंदा है जो केवल और केवल क्रिकेट खेलता और कुछ नहीं खेलता, वो हमें बताना है। अब देखिए यहाँ पे इस पूरे ग्राफ में देखिए जो केवल क्रिकेट खेलता है, क्रिकेट का हमारा ये कॉलम है, इसके अंदर केवल क्रिकेट खेलने वाला कौन है, ये देखिए ये हमारा अर्जुन है। ठीक है, अर्जुन केवल और केवल क्रिकेट खेलता है और कुछ भी नहीं खेलता, यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे हमारा जो आंसर क्या होगा दोस्तों, ऑप्शन नंबर बी, यहाँ पे ये रहा अर्जुन। कुल अस अब ये देखिए दोस्तों यहाँ पे हमने एक टेबल बनाई, ये पूरी की पूरी टेबल से हमारा जो आंसर है बिल्कुल आसानी से आ गया, कोई कंफ्यूजन नहीं हुआ। तो इसी तरीके से दोस्तों आपको क्वेश्चन करना है एग्जाम के अंदर, बिल्कुल आसानी से आपका आंसर आ जाएगा, कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों अब हम अगला क्वेश्चन देखते हैं, आगे हमारा कौन सा क्वेश्चन है। अब ये देखिए दोस्तों ये क्वेश्चन हमारा अभी तक दो बार आया है और अब की बार भी मेरे को शक है कहीं ऐसा क्वेश्चन ना आ जाए तो मैं करवा देता हूँ। ये देखिए जनवरी 2017 के अंदर क्वेश्चन आया था, इसमें कहा है कि निम्नलिखित में से सतत प्रकार के डेटा की पहचान कीजिए। सतत प्रकार का डेटा वो होता है जो कंटिन्यूस जो कंटिन्यूस चलता रहे उसे हम कहते हैं। अब देखिए कंटिन्यूस का मतलब ये है कि जो चलता रहे चलता रहे, जिसका कोई पैटर्न ना हो उसे हम कहेंगे। अब देखिए इसमें किस तरह से इसे हम आइडेंटिफाई करेंगे। देखिए इसमें चार ऑप्शन दिए, एक व्यक्ति द्वारा बोले जा सकने वाली भाषाओं की संख्या। अब देखिए एक व्यक्ति है उसकी संख्या को हम काउंट कर सकते हैं अच्छे से, हमें पता है कि कोई व्यक्ति दो बोलता है, चार बोलता है, कितनी बोलता है, ये हमें पता है। ठीक है, तो ये कंटिन्यूस नहीं होगा। उसके बाद में घर में बच्चों की संख्या, ये भी हम अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सकते हैं कि एक घर में चार बच्चे, दस बच्चे, कितने बच्चे, वो हमें सभी का पता होता है। अब आगे कि शहर की जनसंख्या, ये भी हम अच्छे तरीके से बता सकते हैं कि एक शहर की संख्या कितनी है, इतने लाख जनसंख्या है। अगला है हमारा एक कक्षा में छात्रों का वज़न। अब देखिए ये हमारा ऊपर नीचे हो सकता है, ये बढ़ भी सकता है, घट भी सकता है, कंटिन्यूस तरीके से बढ़ सकता है और घट भी सकता है। तो ये देखिए जो वज़न है वो हो सकता है किसी का मान के चलते कि 40 किलो हो, दूसरे बच्चे का साढ़े चालीस किलो हो, तीसरे बच्चे का 35 किलो हो, तो ऊपर नीचे ऊपर नीचे ये इस तरीके से हो सकता है, इस तरीके से कंटिन्यू हो सकता है। ये हम ये नहीं कह सकते कि एक क्लास है उसके अंदर सभी बच्चों का वज़न है वो 45 किलो है, ये ऐसे हम नहीं कह सकते, बिल्कुल सही रूप से इसको नहीं कह सकते। तो इसका जो आंसर होगा ये कक्षा में छात्रों का वज़न, इस तरीके से इसको आइडेंटिफाई करें। दोस्तों हमारी तरह से इस तरह से इस क्वेश्चन का आंसर देंगे। अगर किसी दोस्त को इस क्वेश्चन का आंसर देने का और भी कोई तरीका पता है तो वो आप हमें कमेंट बॉक्स के ज़रिए बता सकते हैं, लेकिन हमारी तरफ से यही एक तरीका, इस तरीके से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए। और दोस्तों अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और घंटे का बटन ज़रूर दबाइए ताकि आप हमारी आने वाली Videos को आसानी से देख सकें। Thank you दोस्तों।
दोस्तों अगर आप चाहें तो बहुत अच्छे से स्टडी करने के लिए हमारा पेड कोर्स भी ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अंदर हम आपको सभी 10 यूनिट के स्टडी नोट्स देते हैं, थ्योरेटिकल Videos देते हैं। इसके साथ साथ 2012 से लेकर दिसंबर 2019 तक ओल्ड ईयर क्वेश्चन पेपर देते हैं विद टॉपिक वाइज क्वेश्चन। जैसे कि आज तक रिसर्च के क्वेश्चन आ चुके हैं वो हमने अलग रखे हैं, टीचिंग के क्वेश्चन अलग रखे हैं, कम्युनिकेशन के अलग रखे हैं। इस तरीके से सभी 10 यूनिट के जो क्वेश्चन है आपको अलग अलग किए हुए मिलेंगे। इसके साथ साथ दोस्तों हम आपको सभी 10 यूनिट के Live Mock Test देते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा पेड कोर्स ज्वाइन करना है तो जल्दी से जल्दी हमें इस व्हाट्सएप नंबर पर कॉन्टैक्ट कीजिए।